आप सभी मंदिर जाते समय प्रशाद तो लेते ही होंगे और मंदिर में प्रशाद चड़ाने के बाद उसे अपने घर ले जाकर अपने परिवार वालों को भी देते होंगे अब आप कहेंगे कि प्रशाद तो बाटने के लिए होता है लेकिन अगर मैं कहूं कि एक ऐसा मंदिर है जिसका प्रशाद घर लाने से सब अप्शगुन होता है तो आप कहेंगे ये कैसे हो सकता है लेकिन ऐसा है राजिस्थान के दोसा जिले में स्थित महन्दी पुरपाला जी के मंदिर में ये प्रता है कि एक बार प्रशाद चड़ाने के बाद उसे ना ही अपने घर ले जा सकते है और ना ही खा सकते है बस इस प्रशाद को बिना देखे एक कुंड़ में रख दिया जाता है लेकिन आखिर ऐसा क्यों होता है आईए जानते हैं जल्दी से इसके बारे में इस मंदिर में हनुमान जी बालस्वरूप में विराज माने इस मंदिर के बारे में ये कहा जाता है कि जस किसी को भी भूत प्रेत का साय रहता है वो इस मंदिर में जाकर सही हो जाता है इस मंदिर के अंदर इतनी उर्जा है कि यहाँ पर कोई भी जाता है तो उसे यह उर्जा महसूस होती है और यही मानियता जुड़ी है प्रसाद को ना खाने से क्योंकि ऐसा माना जाता है कि यहां पर बुरी आत्माय रहती है और इसलिए प्रशाद को ना तो खा सकते हैं और ना ही घर ले जा सकते हैं इस मंदिर के अंदर जाने के लिए भी कड़े नियम बनाये गए इस नियम के मुताबित दरशन से कम से कम एक हकते पहले भक्तों को प्याज, लस्सुन, नौन बेच और शराब का सेवन बन कर देना चाहिए तो कैसी लगी महंदीपुर बाला जी के बाते हमें कमेंट में लिखकर बताए